हलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका खाना सिखो में आज हम बनाएंगे चटाकेदार खटी मिठी अमरूद की सबजी ये सबजी बनाना बहुत ही इजी है और बहुत ही जटपट बन जाती है तो चलिए अमरूद की सबजी बनाना शरू करते हैं सबसे पेले मैंने यहाँ पर दो अमरुद लिये हैं, इसे मैंने धो करके साप कर लिये हैं, इसका उपर और नीचे का पाठ कट कर लेंगे, अब हम इसे बीच में से कट करेंगे, और ये बीच वाला पाठे वो हम निकाल देंगे, क्योंकि जब हम सबजी बनाते हैं तो बीच म अब मैं इसे कट करती हूँ देखे इस तरह से हमें दोनों अम्रूत को कट करना है तो यह मैंने दोनों अम्रूत को कट कर लिया है यहाँ पर मैंने गेस पर एकड़ाई को रखी है इसमें हम तीन चमत तेल डालेंगे तेल गरम हो गया है आधी चमत रई डालेंगे आधी चमत जीरा डालेंगे थोड़ी से हिंग अब हम अम्रूत को इसमें डाल देंगे मसाला डालेंगे एक चमत लाल मीर्च पाउडर आधी चमत हल्दी आधी चमत धनिया जीरा का पाउडर स्वात के अनुसार नमक सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे तो यह अच्छे से मिक्स हो गया है थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे इसे डग करके पका लेंगे अब हम चेक करेंगे तो यह देखे सबजी अच्छे से पक गई है इसमें हरा धनिया डाल देंगे और गैस को बंद करेंगे और सबजी को हम सर्व करेंगे बहुत ही टेश्टी सबजी बनी है आप इसे जरूर बनाईएगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करना शेर करना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बुलिएगा थेंक्यू